Hello guys, welcome back to our channel. मैं हूं विक्रांत शर्मा। बहुत अच्छी न्यूज़ आ रही है क्योंकि डिजिटल इकोनॉमी के लिए आत्मनिर्भरता की तरफ एक कदम और भारत ने बढ़ा दिया है। यानी कि अब आपका डिजिटल पेमेंट का जो तरीका है वो और भी ज़्यादा स्मूथ होने वाला है। Why am saying this? Because अब आप अपना Credit Card, चाहे कोई भी Credit Card है, किसी भी बैंक का Credit Card है, your favourite Credit Card, Flipkart हो गया, अमेजोन पे आईसीआईसीआई हो गया, एक्सिस मैग्नस हो गया, कोई भी आपका फेवरेट कार्ड है, अब सभी को आप RuPay network पे ले पाएंगे। यस, क्योंकि RBI ने एक ड्राफ्ट circular जारी कर दिया है जिसमें कहा गया है कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो 1 अक्टूबर 2023 से आप कोई भी अपना Credit Card किसी भी बैंक का है, किसी भी network पे ऑलरेडी अवेलेबल है, वो आपको RuPay पे मिल पाएगा। या फिर आपको अगर मास्टर कार्ड पे चाहिए उस पर भी मिल पाएगा, वीज़ा पे चाहिए उस पर भी मिल पाएगा। यानी कि अब हर कार्ड, चाहे वो Debit Card है, prepaid card है या फिर Credit Card है, आपको सारे ऑप्शन मिलेंगे कि आप इसको किस network पे लेना चाहते हैं। इवन अमेरिकन एक्सप्रेस पे भी आपको आपका कार्ड मिल पाएगा। RBI की तरफ से साइट किया गया है कि अभी तक बायलेटरल अग्रीमेंट हुआ करता था कार्ड इशूअर के बीच में एंड जो network प्रोवाइडर है उसके बीच, यानी कि बैंक और जो ये वीज़ा, मास्टर कार्ड एटसेट्रा, इन दोनों के बीच में ये एग्रीमेंट हुआ करता था। पर पार्टीज़ तो तीन इन्वॉल्व है, यहाँ पे कस्टमर की कोई बात नहीं सुनी जाती थी कि उसको कौन सा कार्ड चाहिए। तो अब इस चीज़ का भी ध्यान RBI ने रखा है क्योंकि अल्टीमेटली कार्ड तो कस्टमर के पास जाना है ना, तो उसकी चॉइस को ध्यान में रखना चाहिए और बैंक को ऑप्शन देना पड़ेगा कि कस्टमर को एक्चुअल में उसका Credit Card, Debit Card या prepaid card कौन से network पे चाहिए। तो जिन लोगों को वेट था आ, अपना जो Credit Card था RuPay network पे लेने का, क्योंकि आपको पता ही है RuPay card को आप यूपीआई से लिंक करके कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं, तो अब आप कोई भी अपना favourite Credit Card RuPay network पे ले पाएंगे और उसको यूपीआई से लिंक करके यू कैन एंजॉय। फिलहाल RBI ने ड्राफ्ट circular जारी किया है जिसको आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ पे जाके अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसका मतलब यह है कि कमेंट्स मांगे गए हैं जो स्टेक होल्डर्स हैं सभी के कि आपका इस मूव के बारे में क्या कहना है। एंड अगर ये सब कुछ ठीक रहता है तो RBI पूरे मूड में है कि 1 अक्टूबर 2023 से इस नियम को लागू कर देगा। अब होगा क्या कि जब 1 अक्टूबर 2023 के बाद आप नया कार्ड अप्लाई कर रहे होंगे तो अप्लाई करते वक्त आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप कौन से network पे अपना कार्ड चाहते हैं, और अगर आपके पास पहले से कोई कार्ड है तो भी आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप अपने कार्ड network को चेंज कर सकते हैं। RBI ने बैंक्स को ये भी कहा है कि किसी भी network कंपनी के साथ ऐसा कोई एग्रीमेंट ना करे जिसमें वो एक ऐसा रेस्ट्रेन लगाए कि आप अदर network के साथ अपना कार्ड इशू नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, एक एबीसी network है, वो किसी बैंक के साथ अग्रीमेंट कर लेता है कि आप एक्स वाई जेड network पे अपना कार्ड इशू नहीं कर पाएंगे अगर आप हमारी सर्विसेज लेते हैं। तो इस तरीके का कोई भी एग्रीमेंट अब नहीं चलेगा, यानी कि बैंक ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं कर सकते किसी network के साथ। तो अब टोटल फ्रीडम होगी कस्टमर के पास कि वो अपनी पसंद के किस network पे अपना कार्ड लेना चाहता है। सो ये एक बहुत अच्छा मूव है। I am really very happy क्योंकि मैं अपने फेवरेट Credit Cards को अब RuPay network पे कन्वर्ट कर लूँगा, जैसे कि एक्सिस एस है, टू परसेंट का कैशबैक मिलता है हर जगह। तो RBI ने बैंक्स को एक हिदायत दी है कि अगर आपका ऑलरेडी किसी नेटवर्क के साथ एग्रीमेंट है तो जब वो रिन्यू होगा तो आपको ये वाली जो कंडीशंस हैं जो RBI ने लेट डाउन की है इनको फॉलो करना पड़ेगा, और अगर किसी नए एग्रीमेंट में वो जाते हैं तो इस circular को उन्हें फॉलो करना पड़ेगा, यानी कि अपनी स्कीम्स इसी तरीके से बनानी पड़ेगी कि अब आप अपने Credit Card जो है मल्टीपल नेटवर्क्स पे इशू करेंगे, यानी कि मोनोपोली नहीं चलेगी। इस देश में कंपटीशन बरकरार रहना चाहिए, किसी को भी आउस्ट नहीं कर दिया जाएगा मार्केट से कि just because there are two very big players तो वो हमारे जो देसी रुपए है उसको बाहर कर दें, ऐसा नहीं चलेगा। सो एक्चुअल जो ये स्टेप लिया गया है आत्मनिर्भर भारत की तरफ लिया गया है, because RuPay network हमारे देश का है एंड इसको पॉपुलर करना चाहते हैं RBI and NPCI. So yeah it is a welcome step. आपका क्या कहना है इस न्यूज़ के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखते रहना चाहते हैं एक्सक्लूसिवली सबसे पहले तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.